तो दोस्तों हमें यह पता चलता है कि दस हजार रुपए का SIP अगर हम करते हैं हर महीने और 20 साल तक उसे कंटिन्यू करते जाएं, ये अज्यूम करिए कि आपका जो रेट ऑफ रिटर्न होगा वो कंसिस्टेंटली आपको 12% मिलता रहे एक पर्टिकुलर म्यूचुअल फंड में या फिर स्टॉक में। हो सकता है कि इससे ज्यादा आपको रिटर्न्स मिल जाएं। तो अप्रोक्सीमेटली आपका 1 करोड़ का जो अमाउंट है वो आप अचीव कर सकते हो 20 साल में। दोस्तों
दोस्तों पिछले एक वीडियो में हमने देखा था कि आपके SIP यानी कि Systematic Investment Planning में आपके पास्ट 1 ईयर के रिटर्न कैसे कैलकुलेट होते हैं। उस वीडियो में हमने एग्जांपल के तौर पे एक म्यूचुअल फंड को लिया था जिसके लिए हमने पास्ट 1 ईयर के रिटर्न्स कैलकुलेट किए थे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम SIP यानी कि Systematic Investment Planning के जरिए इन्वेस्ट कर रहे हो किसी स्टॉक या फिर म्यूचुअल फंड में, तो अगले एक साल, अगले 5 साल, अगले 10 साल और अगले 20 साल तक आपके रिटर्न्स कैसे कैलकुलेट होंगे और कितने होंगे वो हम देखेंगे Excel file calculator के जरिए। दोस्तों इस वीडियो के अंत में हम कंपैरिजन भी करेंगे कि एक साल, 5 साल, 10 साल और 20 साल के पाई चार्ट्स में आपको जो ब्लू कलर का सेक्शन दिख रहा है वो आपका टोटल डिपॉजिट्स है और जो ऑरेंज कलर का सेक्शन है वो आपको टोटल रिटर्न्स मिले हैं वो वाला सेक्शन है। तो दोस्तों इन चार्ट्स को देखकर हमें ये पता चलता है कि आपके 20 इयर्स के SIP में आपका जो टोटल डिपॉजिट्स है वो 24% है और जो टोटल रिटर्न आपको मिला है वो 76% है out of your total maturity amount. दोस्तों इसके हिसाब से हमें ये पता चलता है कि जितना लंबा आप अपना SIP यानी कि Systematic Investment Planning कंटिन्यू रखोगे उतना ही ज्यादा रिटर्न्स आपको मिलते रहेगा। तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपको समझ में आए कि आपके SIP या फिर Systematic Investment Planning के द्वारा आप जो इन्वेस्टमेंट करते हो उसमें आपके रिटर्न्स कैसे कैलकुलेट होते हैं Excel file calculator के जरिए। मैं अभिलाष गुप्ता स्वागत करता हूं आपका मेरे इस वीडियो में FinCalC TV पर। तो चलिए शुरू करते हैं।
सब्सक्राइब कीजिए FinCalC TV चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट पर्सनल फाइनेंस न्यूज़ सबसे पहले।
दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं ये चाहता हूं कि आप इस वीडियो को लाइक कीजिए ताकि इस तरीके के पर्सनल फाइनेंस रिलेटेड वीडियोस आप फ्री में देख सको। दोस्तों Excel file calculator की तरफ बढ़ने से पहले मैं आपको थोड़ी सी चीजें बता देता हूं। SIP यानी कि Systematic Investment Planning ये एक तरीका होता है किसी स्टॉक या फिर म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करने के लिए। दोस्तों ये सबसे अच्छा तरीका होता है किसी भी स्टॉक या फिर म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करने के लिए। अगर हम कंपेयर करें lump sum investment और SIP investment को, तो अगर आप lump sum investment करते हो और अगर मार्केट क्रैश होता है तो हो सकता है कि आपका रिटर्न्स नेगेटिव में चला जाए। लेकिन दोस्तों SIP यानी कि Systematic Investment Planning के द्वारा अगर आप इन्वेस्ट करते हो, अगर आप निवेश करते हो किसी भी म्यूचुअल फंड या फिर स्टॉक में, तो हर महीने आपके बैंक अकाउंट से एक पर्टिकुलर अमाउंट डिडक्ट होता है और SIP के द्वारा म्यूचुअल फंड या फिर स्टॉक में इन्वेस्ट होता है। तो दोस्तों मान लीजिए अगर कल को मार्केट क्रैश भी होता है फिर भी आप SIP के द्वारा उस स्टॉक में या फिर म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर रहे होते हो। इसका मतलब क्या है कि आपका जो स्टॉक या फिर म्यूचुअल फंड है उसमें आपको ज्यादा यूनिट्स मिलते हैं क्योंकि उसकी वैल्यू डाउन हो जाती है मार्केट क्रैश के दौरान। तो दोस्तों इस हिसाब से आपको जो रुपी कॉस्ट एवरेजिंग का बेनिफिट मिलता है SIP के द्वारा वो आपको एक अच्छा रिटर्न्स दे सकता है कंपेयर टू आपके लमसम इन्वेस्टमेंट से। तो दोस्तों, मैं आपको हमेशा रिकमेंड यही करूंगा कि आप SIP यानी कि Systematic Investment Planning के द्वारा ही अपना इन्वेस्टमेंट करें और कंटिन्यू रखें। दोस्तों, दूसरी चीज ये है कि आप मार्केट को टाइम कभी नहीं कर सकते हो। मार्केट को टाइम करना बहुत ही डिफिकल्ट है दोस्तों। और अगर आप ये सोचो कि अगर आप एक पर्टिकुलर टाइम में अपना लमसम इन्वेस्टमेंट कर लो और अच्छे रिटर्न्स आपको मिल जाएंगे अगले एक या दो साल में, तो दोस्तों ये कहना बहुत मुश्किल है कि अगले एक या दो साल में मार्केट ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा। तो दोस्तों इस पर्टिकुलर सिनेरियो में भी आपका SIP यानी कि Systematic Investment Planning के द्वारा अगर आप इन्वेस्ट करते हो हर महीने, तो अगर मार्केट डाउन भी चला गया फिर भी आप इन्वेस्ट कर रहे होते हो और आपको ज्यादा यूनिट्स मिलते हैं उस पर्टिकुलर स्टॉक या फिर म्यूचुअल फंड में। दोस्तों हर एक स्टॉक या फिर म्यूचुअल फंड का एक पर्टिकुलर नेव होता है जिसे हम कहते हैं नेट एसेट वैल्यू। दोस्तों ये जो वैल्यू है ये एक यूनिट का दाम होता है, यानी कि एक यूनिट कितने में आपको मिलेगा उसका वैल्यू होता है। तो समझो अगर आपने दस हजार रुपए का इन्वेस्टमेंट किया किसी एक पर्टिकुलर स्टॉक या फिर म्यूचुअल फंड में और उसका नेव यानी कि नेट एसेट वैल्यू है सौ रुपए, तो आपके जो टोटल यूनिट्स होंगे वो एक पर्टिकुलर फॉर्मूला के हिसाब से कैलकुलेट होंगे। तो आपका जो नेव है यानी कि नेट एसेट वैल्यू है, हम उस वैल्यू को डिवाइड करेंगे आपके अमाउंट से यानी कि दस हजार रुपए से। तो दोस्तों जो हमें वैल्यू मिलेगा वो आपके टोटल यूनिट्स होंगे उस पर्टिकुलर इन्वेस्टमेंट के लिए। तो दोस्तों इस केस में अगर आपका दस हजार रुपए का अमाउंट है और जो नेव है वो सौ रुपए का है, तो आपको टोटल यूनिट्स जो मिलेंगे वो होंगे हंड्रेड। तो दोस्तों आपको टोटल हंड्रेड यूनिट्स मिलेंगे इस पर्टिकुलर इन्वेस्टमेंट के लिए। तो दोस्तों इसी तरह आप हर महीने SIP के द्वारा अपना अमाउंट इन्वेस्ट करते जाओगे और नेव के हिसाब से आपको यूनिट्स मिलते जाएंगे। दोस्तों इसी चीज को हम देखने वाले हैं आज के इस वीडियो में Excel file calculator के जरिए। तो दोस्तों हम अपने Excel file calculator में एक पर्टिकुलर रेट ऑफ रिटर्न को अज्यूम करेंगे जो कि होगा ट्वेल्व परसेंट। जैसे कि आपको पता है कि आपको आराम से किसी भी म्यूचुअल फंड में दस से लेके बारह परसेंट तक का रेट ऑफ रिटर्न मिल सकता है, तो हम बारह परसेंट का रेट ऑफ रिटर्न अज्यूम करेंगे। दोस्तों आप इसमें दस परसेंट या फिर पंद्रह परसेंट भी डालकर चेक कर सकते हो कि आपका रिटर्न कैसे कैलकुलेट होता है। दोस्तों जो स्टार्टिंग का नेव यानी कि नेट एसेट वैल्यू जो है वो हम लेंगे सौ रुपए का, और उसी हिसाब से हर साल अगर आपको बारह परसेंट का रेट ऑफ रिटर्न मिल रहा है तो हम नेव को भी कैलकुलेट करेंगे।
दोस्तों आप मेरा free Android app FinCalC download कर सकते हो अपना SIP returns calculate करने के लिए। ये ऐप आपको मदद करेगा अपना इनकम टैक्स भी कैलकुलेट करने के लिए। दोस्तों ये ऐप ऑलरेडी अवेलेबल है प्ले स्टोर पे और इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन सेक्शन में दिया हुआ है।
तो चलिए दोस्तों अब हम बढ़ते हैं अपने Excel file calculator की तरफ।
तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे इस एक्सेल शीट में मैंने थोड़े से लेबल्स डिफाइन किए हुए हैं। ये वाला यहाँ पे मंथ का लेबल डिफाइन किया हुआ है दोस्तों मैंने, तो यहाँ पे मंथ्स के लेबल्स आएंगे। यहाँ पे दोस्तों इंटरेस्ट रेट लिया है मैंने जो कि, अ, रेट ऑफ रिटर्न है, जो कि, अ, आपके स्टॉक में या फिर म्यूचुअल फंड में कितना रिटर्न्स आते हैं। तो साल के हिसाब से दोस्तों यहाँ पे मैंने रेट ऑफ रिटर्न डाला हुआ है जो कि है ट्वेल्व परसेंट का।
रेट ऑफ रिटर्न मैंने लिया हुआ है। तो जैसे कि आपको पता है कि 10 से लेके 12% तक का आराम से आपको म्यूचुअल फंड में जो इक्विटी म्यूचुअल फंड्स होते हैं उसमें आराम से आपको मिल जाते हैं साल के हिसाब से। कभी-कभी होता है कि आपको 15% भी मिल जाता है दोस्तों, और अगर आप किसी स्टॉक में देखो तो आपको उससे ज्यादा या फिर उससे कम भी मिल सकता है दोस्तों। दोस्तों आप कोई भी रेट ऑफ रिटर्न यहाँ पे डाल के अपना जो कैलकुलेशन है वो आप देख सकते हो। दोस्तों ये वाला अमाउंट का कॉलम है, यहाँ पे हर महीने आप कितना अमाउंट आप डिपॉजिट करोगे SIP के तौर पे, जो Systematic Investment Planning होता है उसके हिसाब से हर महीने आपका कितना डिपॉजिट होगा वो वाला अमाउंट आएगा दोस्तों। यहाँ पे यहाँ पे नेव आएगा दोस्तों, जो कि है नेट एसेट वैल्यू। तो दोस्तों हम इनिशियली ये अज्यूम करेंगे कि जो नेट एसेट वैल्यू है एक पर्टिकुलर म्यूचुअल फंड का या फिर स्टॉक का जिसमें भी आप इन्वेस्ट करोगे वो 100 का है, तो उसी हिसाब से हर महीने 12% का जो एनुअल इंटरेस्ट रेट है या फिर रेट ऑफ रिटर्न आपको मिलता है उसके हिसाब से नेट एसेट वैल्यू कितना इंक्रीज होता है वो हम कैलकुलेट करके यहाँ पे डालेंगे दोस्तों। उसी हिसाब से आपको उस महीने के लिए यूनिट्स मिलने वाले हैं, जिसका फॉर्मूला है अमाउंट को हम डिवाइड करेंगे नेव से यानी कि नेट एसेट वैल्यू से, तो आपको वो टोटल यूनिट्स मिलेंगे दोस्तों वहां पे। दोस्तों यहाँ पे समरी के तौर पे मैंने थोड़े से सेल्स डिफाइन किए हुए हैं। यहाँ पे हम एक साल के लिए, 5 साल तक के लिए, 10 साल तक के लिए और 20 साल तक के लिए जो SIP के रिटर्न्स हैं वो कैलकुलेट करेंगे। उसमें हम डिपॉजिट्स कितना हुआ है वो देखेंगे, टोटल यूनिट्स आपके कितने एक्यूमुलेट हुए हैं उतने पीरियड के लिए वो वाले यूनिट्स यहाँ पे आएगा दोस्तों। यहाँ पे टोटल अमाउंट आएगा यानी कि आपके डिपॉजिट पे कितना अमाउंट हो गया है, कितना बैलेंस हो गया है उस पर्टिकुलर टेन्योर के लिए, चारों टेन्योर के लिए दोस्तों वो यहाँ पे पूरा का पूरा अमाउंट आएगा। और उसका रिटर्न्स कितना है यानी कि जो अमाउंट आपके पास है आपके अकाउंट में माइनस आपने डिपॉजिट्स किया हुआ है तो जो प्रॉफिट होता है आपका वो दोस्तों यहाँ पे आएगा। तो इसे रिटर्न्स की जगह मैं प्रॉफिट बोल देता हूँ दोस्तों। तो दोस्तों एग्जाम्पल के तौर पे मैं क्या करता हूँ कि आपका जो अमाउंट है वो दस हजार रुपए का हम इस पे SIP के जो रिटर्न्स है वो कैलकुलेट करेंगे। आप कितना भी अमाउंट यहाँ पे डाल के अपना जो रिटर्न्स है वो चेक कर सकते हो। तो एग्जाम्पल के तौर पे हम दस हजार रुपए का अमाउंट लेते हैं और पहले एग्जाम्पल के लिए हम एक साल का जो डिपॉजिट है वो ले लेते हैं दोस्तों। तो ये जो दस हजार रुपए का अमाउंट है इसे मैं एक्सटेंड कर देता हूँ बारह महीने तक के लिए। और दोस्तों यहाँ पे जो रेट है जो कि नेट एसेट वैल्यू है वो कैसे कैलकुलेट होगा ये मैं बताता हूँ अभी आपको। तो इसका एक सिंपल सा फॉर्मूला है दोस्तों कि ये जो नया नेव है जो कि न्यू नेव है, नेट एसेट वैल्यू है, उसका जो फॉर्मूला है कैलकुलेशन करने का वो इस प्रकार से है कि आपका जो ओल्ड नेव है यानी कि जो 100 का जो नेव है हम उसे लेंगे, हम मल्टीप्लाई करेंगे उसको मंथली रेट से। दोस्तों यहाँ पे ये साल का इंटरेस्ट रेट यानी कि साल का रेट ऑफ रिटर्न मैंने लिया है जो कि 12% का है, इसको हम डिवाइड करेंगे 12 से तो हमें मंथली रेट मिलेगा और फिर उस चीज को हम डिवाइड करेंगे 100 से और फिर हम ऐड करेंगे ये ओल्ड नेव इस फॉर्मूला में। तो दोस्तों इसी फॉर्मूला को मैं इस सेल में डाल देता हूं। तो सबसे पहले क्या होगा कि अपना जो ओल्ड नेव है हम उसको लेंगे और फिर इस चीज को मल्टीप्लाई करेंगे हम इस इंटरेस्ट रेट से जो कि अपना रेट ऑफ रिटर्न है ये, लेकिन एनुअल रेट ऑफ रिटर्न है दोस्तों, तो हमें मंथली रेट लाना है तो इस चीज को हम डिवाइड करेंगे 12 से और फिर इस चीज को डिवाइड करेंगे 100 से अपने फॉर्मूला के हिसाब से और फिर जो अपना ओल्ड नेव है उसको हम ऐड करेंगे। तो ये जो प्लस साइन किया मैंने और यहाँ पे जो ओल्ड नेव है वो सेलेक्ट किया यानी कि प्रीवियस नेव है वो सेलेक्ट किया।
तो दोस्तों जो हमें नेव मिलेगा ये इस इंटरेस्ट रेट के हिसाब से इंक्रीज हो गया है दोस्तों। तो इस हिसाब से आपका जो नेव है वो कैलकुलेट होगा और इसी चीज को मैं एक्सटेंड कर देता हूँ बारह महीने तक के लिए ताकि हमें एक साल का नेव मिल जाए। तो दोस्तों इस हिसाब से आपका नेव होगा। अगर हम ये अज्यूम करते हैं कि बारह परसेंट के हिसाब से आपको एक पर्टिकुलर म्यूचुअल फंड में या फिर स्टॉक में रिटर्न्स मिलने वाले हैं और उसी हिसाब से आपका जो नेव है वो कैलकुलेट होगा दोस्तों। दोस्तों अब यूनिट्स का फॉर्मूला है वो इस प्रकार से है कि आपने जो अमाउंट डिपॉजिट किया है उस चीज को हम डिवाइड करेंगे जो आपका नेव है उससे, यानी कि नेट एसेट वैल्यू से। तो दोस्तों जो हमें नंबर मिलेगा वो आपका होगा टोटल यूनिट्स उस पर्टिकुलर डिपॉजिट पे। तो दोस्तों अगर आप दस हजार रुपए का अमाउंट डिपॉजिट करते हो पहले महीने में और जो आपका नेव है वो सौ रुपए का है तो आपको सौ यूनिट्स मिलेंगे दोस्तों। उसी हिसाब से दूसरे महीने में आपका जो नेव है वो एक सौ एक हो गया, तो इससे थोड़े से कम यूनिट्स मिलेंगे दोस्तों। तो जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे 99.0099 का आपका यूनिट्स ऐड होगा दोस्तों आपके अकाउंट में, क्योंकि नेव है वो थोड़ा सा इंक्रीज हो गया है। और इसी प्रकार से जैसे आपका नेव इंक्रीज हो गया इस कॉलम में, तो उसी हिसाब से आपका जो यूनिट्स है वो डिक्रीज होते जाएगा दोस्तों, क्योंकि आपका जो नेव है उसका वैल्यू इंक्रीज हो गया है। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो कि बारह महीने तक के लिए हमने डिपॉजिट भी कर लिया, उसका जो रेट है यानी कि नेट एसेट वैल्यू है वो भी कैलकुलेट कर लिया और कितना यूनिट्स आता है वो भी कैलकुलेट कर लिया। तो दोस्तों ये किसी भी म्यूचुअल फंड में या फिर स्टॉक में, या फिर अगर आप सोच रहे हो कि किसी म्यूचुअल फंड या स्टॉक में इन्वेस्ट करें तो किस प्रकार से आपके रिटर्न्स कैलकुलेट होंगे, तो आप ये एक्सेल शीट यूज कर सकते हो उस कैलकुलेशन के लिए। दोस्तों अब हम क्या करेंगे कि ये जो अमाउंट का जो सम है ये मैं यहाँ पे डाल दूंगा। तो ये वाले जो समरी के सेल्स हैं इसे हम फिल करते हैं। तो ये जो डिपॉजिट्स का सेल है यहाँ पे आपका टोटल अमाउंट आएगा कि आपने कितना अमाउंट भरा है एक साल में। तो यहाँ पे मैं एक फॉर्मूला इंसर्ट करूंगा। तो ये जो ऑटो सम का फॉर्मूला है ये होगा आपका टोटल अमाउंट जो आपने डिपॉजिट किया है। तो दोस्तों दस हजार के हिसाब से हर महीने अगर आप डिपॉजिट करते हो तो आपका टोटल अमाउंट जो आपने डिपॉजिट किया है एक साल में वो हो जाता है एक लाख बीस हजार रुपए। दोस्तों मैं यहाँ पे यूनिट्स भी सम कर देता हूँ। तो यहाँ पे अगर मैंने ऑटो सम कर दिया और ये वाला जो यूनिट्स है वो सेलेक्ट कर लिए तो आपके टोटल यूनिट्स आ जाएंगे जो कि इतने हैं one thousand one hundred thirty six point seventy six. दोस्तों ये जो टोटल अमाउंट है इसका भी एक पर्टिकुलर कैलकुलेशन मेथड है। तो इसमें क्या होगा कि मैं एक काम करता हूं कि यहाँ पे थर्टींथ मंथ है, यहाँ पे भी इसको एक्सटेंड कर देता हूँ, ये जो रेट है उसको यहाँ पे यूनिट्स और अमाउंट भी ये जो है यहाँ पे एक्सटेंड कर देता हूँ। तो दोस्तों अब क्या होगा कि आपका जो टोटल अमाउंट होगा वो थर्टींथ मंथ में कैलकुलेट होगा। तो दोस्तों इसका फॉर्मूला कुछ इस प्रकार से है कि आपका जो टोटल यूनिट्स है हम उस यूनिट को मल्टीप्लाई करेंगे जो थर्टींथ मंथ का जो नेव का वैल्यू है यानी कि नेट एसेट वैल्यू है, तो ये हमें दोस्तों टोटल अमाउंट देगा। तो जैसे कि आप देख सकते हो कि ये one lakh twenty eight thousand and ninety three rupees का आपका ये जो टोटल अमाउंट है ये आपका वैल्यू हो जाता है एक साल के बाद SIP investment करने के बाद म्यूचुअल फंड या फिर किसी स्टॉक में। तो दोस्तों आपका जो टोटल प्रॉफिट है उसका भी जो फॉर्मूला है वो कुछ इस प्रकार से होगा कि आपका जो टोटल अमाउंट है हम वो लेंगे और फिर हम माइनस करेंगे जो आपने टोटल डिपॉजिट्स किया था वो वाला अमाउंट। तो दोस्तों जो हमें नंबर मिलेगा वो आपका होगा टोटल प्रॉफिट। तो दोस्तों इस हिसाब से आपने एक साल में जो दस हजार रुपए का SIP किया हुआ है उसके हिसाब से आपका टोटल डिपॉजिट होता है एक लाख बीस हजार रुपए। आपको इतने यूनिट्स मिलते हैं अगर हमने सौ रुपए का जो नेव है इनिशियली वो पकड़ा है और हर महीने जो बारह परसेंट का रेट ऑफ रिटर्न है उसके हिसाब से इस नेव को इंक्रीज किया है दोस्तों, और फिर हर महीने आपको यूनिट्स भी मिले हैं इस नेव के हिसाब से। और फिर उसके बाद जो आपका टोटल अमाउंट होता है दोस्तों वो तेरहवें महीने का जो नेव है उसको लिया जाता है और आपका टोटल यूनिट्स लिया जाता है जितना आपने एक्यूमुलेट किया है। उसके बाद जो आपका प्रॉफिट का फॉर्मूला है वो इस प्रकार से है कि आपका जो अमाउंट है उस चीज को लेंगे और फिर माइनस करेंगे डिपॉजिट्स। तो दोस्तों हमें जो नंबर मिलेगा वो होगा आपका प्रॉफिट। तो दोस्तों अब हम क्या करेंगे कि हम एक पाई चार्ट क्रिएट करेंगे तो हमें पता चलेगा कि हमने कितना डिपॉजिट किया है और हमें कितना प्रॉफिट मिला है दोस्तों परसेंटेज के हिसाब से। तो मैं क्या करूंगा कि इंसर्ट में जाऊंगा और दोस्तों ये दोनों चीजें मैंने सेलेक्ट कर ली है यहाँ पे डिपॉजिट्स और प्रॉफिट, और यहाँ पे पाई चार्ट का जो ऑप्शन है वो मैं सेलेक्ट करता हूँ दोस्तों, और यहाँ पे परसेंटेज का जो थीम है वो सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हो कि 94% जो है आपका डिपॉजिट्स था और 6% आपका प्रॉफिट के नाम पे मिला है दोस्तों इस टोटल अमाउंट में। दोस्तों इस चीज को मैं कॉपी कर लेता हूं एक वर्ड डॉक्यूमेंट में ताकि हम ये जो चारों टेन्योर्स है एक साल, पांच साल, दस साल और बीस साल, इन सारे टेन्योर्स को वीडियो के अंत में हम कंपेयर कर सकें और देख सकें कि जितना ज्यादा लंबा आपका SIP होता है उतना ही रिटर्न्स आपको ज्यादा मिलते हैं। तो यहाँ पे मैंने जल्दी से कॉपी कर लिया है दोस्तों। अब दोस्तों हम ये जो पांच साल का टेन्योर है उसके लिए ये सारे वैल्यूज जो कि डिपॉजिट्स, यूनिट्स, अमाउंट और प्रॉफिट, इसको कैलकुलेट करते हैं। तो दोस्तों हमारे पास ऑलरेडी फॉर्मूलाज हैं यहाँ पे। अब मैं क्या करूंगा कि पांच साल के लिए आपके जो टोटल मंथ्स होते हैं वो सिक्सटी होते हैं, यानी कि साठ महीने होते हैं पांच साल में। तो मैं ये जो बीच के मंथ्स हैं दोस्तों उसे मैं हाइड कर देता हूँ। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हो कि मंथ वन से लेके मंथ सिक्सटी तक यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये सारा का सारा मंथ आपको यहाँ पे दिख रहा है। और फिर मैं क्या करूंगा, ये जो अमाउंट है इसे भी मैं एक्सटेंड कर देता हूँ सिक्सटी मंथ्स तक के लिए। यहाँ पे जो नेव है उसे भी हम एक्सटेंड कर देंगे सिक्सटी मंथ्स तक के लिए, और यहाँ पे यूनिट्स भी हम यहाँ पे एक्सटेंड कर देते हैं दोस्तों। तो दोस्तों ये वाले जो नंबर्स हैं हमें पांच साल तक के लिए मिल गए हैं यहाँ पे। अब डिपॉजिट्स का जो फॉर्मूला होगा, जैसे कि मैंने आपको बताया कि फॉर्मूलाज में हम इसे ऑटो सम करेंगे तो ये आपका टोटल डिपॉजिट्स हो जाता है दोस्तों। तो पांच साल में आपका दस हजार के हिसाब से आप हर महीने जो डिपॉजिट करते हो उसके हिसाब से पांच साल में आपका जो टोटल डिपॉजिट्स होता है वो होता है छह लाख रुपए। दोस्तों आपके जो टोटल यूनिट्स होंगे उसका भी जो फॉर्मूला है ऑटो सम का वो भी मैं यहाँ पे अप्लाई कर देता हूँ। तो यहाँ पे हमारे टोटल यूनिट्स भी आ गए। दोस्तों यहाँ पे अमाउंट का जो फॉर्मूला है वो भी हम डाल देते हैं यहाँ पे। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा कि ये जो 61 मंथ्स है उसके लिए हम एक्सटेंड कर देते हैं यहाँ पे। तो ये नेव का एक्सटेंशन मैंने कर दिया और यहाँ पे मैंने यूनिट्स का एक्सटेंशन कर दिया। तो दोस्तों यहाँ पे जो टोटल अमाउंट होगा आपका वो होगा यूनिट्स मल्टीप्लाई हम करेंगे इस नेव से जो कि 61 मंथ में जो हमें नेव मिला है उससे। तो दोस्तों ये हमारा टोटल अमाउंट हो जाता है। और दोस्तों हमारा जो टोटल प्रॉफिट होता है वो होता है अमाउंट माइनस जो टोटल डिपॉजिट किया है वो। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा टोटल प्रॉफिट हो जाता है। तो दोस्तों वापस से मैं क्या करता हूँ कि जो हमने पाई चार्ट बनाया हुआ था एक साल के लिए वो मैं पाँच साल तक के लिए भी बना देता हूँ। तो यहाँ पे मैं इंसर्ट में जाऊँगा, पाई को चूज करूँगा और यहाँ पे जो परसेंटेज है वो हमें मिल गया दोस्तों। दोस्तों यहाँ पे मैं वापस से इस चीज़ को मैं कॉपी कर देता हूँ इस वर्ड डॉक्यूमेंट में। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो कि जो एक साल का चार्ट है उसमें जो टोटल अमाउंट है उसमें से 94% जो है दोस्तों वो आपका डिपॉजिट था और 6% जो है वो आपका प्रॉफिट था। लेकिन पाँच साल तक के लिए दोस्तों जो आपके टोटल अमाउंट है उसमें से आपका 73% डिपॉजिट है और 27% जो है दोस्तों वो रिटर्न्स हैं। तो दोस्तों एक चीज़ हमें ये मालूम पड़ती है कि जितना लंबा आप अपना SIP करते हो उतना ही ज़्यादा रिटर्न्स आपको मिलते हैं दोस्तों। अब दोस्तों हम 10 साल तक के लिए और 20 साल तक के लिए भी जो अपना फॉर्मूलाज हैं उसको एक्सटेंड करते हैं और कंप्यूट करके देखते हैं कि नंबर्स जो हैं वो कितने इंक्रीज होते हैं। तो दोस्तों 10 साल तक के लिए जो टोटल नंबर ऑफ मंथ्स होते हैं वो होते हैं 120। तो ये जो बीच के मंथ्स हैं उसे मैं हाइड कर देता हूँ। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो कि ये मंथ 20 मैंने यहाँ पे लाया हुआ है, तो इस अमाउंट को मैं एक्सटेंड कर देता हूँ। यहाँ पे जो नेट एसेट वैल्यू है उसको भी हम एक्सटेंड कर देते हैं और यहाँ पे यूनिट्स को एक्सटेंड कर देते हैं। दोस्तों अब इस चीज़ को कंप्यूट करते हैं हम कि आपका जो टोटल डिपॉजिट होगा वो ऑटोसम होगा, ये अमाउंट है उससे। तो यहाँ पे मैं एंटर पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे यूनिट्स है वो भी ऑटोसम होंगे, इन यूनिट्स को यूज करके हम ऑटोसम करेंगे। यहाँ पे मैं और एक महीने के लिए ये जो अमाउंट और फिर नेट एसेट वैल्यू और ये जो अपना यूनिट्स है वो एक्सटेंड कर देता हूँ ताकि हम ये जो टोटल अमाउंट है यहाँ पे हम कंप्यूट कर सकें। तो दोस्तों यहाँ पे जैसे कि आपको पता है कि इसका फॉर्मूला जो है वो टोटल यूनिट्स हम लेंगे और उस चीज़ को हम मल्टीप्लाई करेंगे जो 121 वाला जो नेट एसेट वैल्यू है, यानी कि मंथ 121 में आपका नेट एसेट वैल्यू होगा, उस चीज़ को हम लेंगे। तो जैसे ही मैं एंटर पर क्लिक करता हूँ आपका जो टोटल अमाउंट है हमें वो मिलता है और फिर हम प्रॉफिट को कैलकुलेट करते हैं जो कि है आपका टोटल अमाउंट माइनस करेंगे हम अपने टोटल डिपॉजिट से। तो दोस्तों हमें इतना प्रॉफिट मिलता है। दोस्तों यहाँ वापस से हम पाई चार्ट को क्रिएट करेंगे ताकि हम कंपेयर कर सकें। तो यहाँ पे मैं इंसर्ट पे आऊंगा, सबसे पहले मैं डिपॉजिट्स और प्रॉफिट को सेलेक्ट कर लेता हूँ और फिर जैसे ही मैं पाई को सेलेक्ट करता हूँ तो हमें पाई का जो परसेंटेज का वैल्यू है वो हमें मिल जाता है। अब इस चीज़ को मैं कॉपी कर देता हूँ अपने वर्ड डॉक्यूमेंट में। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो कि पाँच साल के बाद अगर आपने दस साल तक एक्सटेंड किया अपना SIP तो जो टोटल अमाउंट होता है उसमें से 52% आपका जो डिपॉजिट्स है वो होता है दोस्तों, और 48% जो है दोस्तों वो आपका रिटर्न्स होता है उसमें से, टोटल अमाउंट में से। तो दोस्तों यहाँ पे भी हमें वापस से ये पता चलता है कि जितना लंबा आप अपना SIP को खींचोगे उतना ही ज़्यादा रिटर्न्स आपको मिलेंगे। दोस्तों जल्दी से अब हम 20 साल तक के लिए कितना अपना रिटर्न्स होता है अपने SIP में वो भी कैलकुलेट कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो बीच के मंथ्स हैं उसे भी मैं हाइड कर देता हूँ जल्दी से।
तो दोस्तों यहाँ पे 20 साल तक के लिए जो टोटल नंबर ऑफ मंथ्स होते हैं वो होते हैं 240, यानी कि 240 मंथ्स होते हैं 20 साल में। और यहाँ पे मैं एक्सटेंड कर देता हूँ 240 मंथ्स तक के लिए, और यहाँ पे मैं नेव को भी एक्सटेंड कर देता हूँ। यहाँ पे यूनिट्स को हम एक्सटेंड कर देंगे। दोस्तों यहाँ पे आपको जैसे पता है कि अमाउंट को कैलकुलेट करने और एक नेव का वैल्यू चाहिए होगा, तो मैं इस चीज़ को यहाँ पे भी एक्सटेंड कर देता हूँ अमाउंट और यूनिट्स के साथ। अब दोस्तों मैं क्या करूंगा कि ये जो टोटल डिपॉजिट्स है उसको भी जल्दी से हम कंप्यूट कर लेते हैं। तो ये ऑटो सम का फॉर्मूला हम डालेंगे यहाँ पे इस अमाउंट के कॉलम में। तो यहाँ पे 20 साल के बाद आपका दस हजार रुपए के SIP के हिसाब से आपका टोटल डिपॉजिट्स होता है 24 लैक्स, यानी कि 24 लाख रुपए। यहाँ पे आपका जो टोटल यूनिट्स होगा वो सम होगा इस कॉलम के हिसाब से। तो ये आपका टोटल यूनिट्स हो गया दोस्तों। यहाँ पे जो अमाउंट होगा दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि हमें 240 फर्स्ट वाला जो मंथ है यानी कि 240वां मंथ है, उसके बाद वाला जो नेव आएगा वो हमें लेना होगा, ताकि 20 साल कंप्लीट होने के बाद अगर आप यूनिट्स को बेचना चाहो तो उस नेव से आप बेच सकते हो। तो इसका जो फॉर्मूला आपको जैसे कि पता है कि यूनिट्स को हम मल्टीप्लाई करेंगे इस नेव से, यानी कि नेट एसेट वैल्यू से, जो कि वैल्यू होगी उस पर्टिकुलर म्यूचुअल फंड या स्टॉक की उस पर्टिकुलर टाइम के हिसाब से। दोस्तों जैसे ही हम एंटर पर क्लिक करते हैं हमें टोटल अमाउंट मिलता है। और दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि प्रॉफिट का जो फॉर्मूला है वो इस प्रकार से है कि हम अमाउंट को लेंगे और माइनस करेंगे अपना जो टोटल डिपॉजिट है वो। तो दोस्तों जैसे ही मैं एंटर पे क्लिक करता हूं तो जैसे कि आप देख सकते हो कि आपका जो टोटल प्रॉफिट है वो होता है लगभग seventy five lakhs ninety one thousand four hundred and seventy nine. दोस्तों यहाँ पे अगर आप गौर से अमाउंट देखो तो अप्रोक्सीमेटली वन सी आर यानी कि वन करोड़ का अमाउंट हो जाता है ये ninety nine lakhs ninety one thousand four seventy nine. अगर आप और एक महीना SIP कर लो तो अप्रोक्सीमेटली वन करोड़ तो हो ही जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों हमें ये पता चलता है कि दस हजार रुपए का SIP अगर हम करते हैं हर महीने और 20 साल तक उसे कंटिन्यू करते जाएं, ये अज्यूम करिए कि आपका जो रेट ऑफ रिटर्न होगा वो कंसिस्टेंटली आपको 12% मिलता रहे एक पर्टिकुलर म्यूचुअल फंड में या फिर स्टॉक में, हो सकता है कि इससे ज्यादा आपको रिटर्न्स मिल जाए। तो अप्रोक्सीमेटली आपका 1 करोड़ का जो अमाउंट है वो आप अचीव कर सकते हो 20 साल में दोस्तों। हो सकता है कि आप 15 साल में भी उसको अचीव कर पाओ अगर आपका रेट ऑफ रिटर्न 12% से ऊपर जाता है। तो दोस्तों अब मैं क्या करूंगा कि इसका भी पाई चार्ट हम जल्दी से क्रिएट कर लेते हैं। तो इस डिपॉजिट्स को और प्रॉफिट को मैं सेलेक्ट करता हूं और फिर इंसर्ट पे आके ये जो पाई का चार्ट है उसे मैं सेलेक्ट करता हूं और ये जो परसेंटेज का जो वैल्यूज है वो हमें दिख जाएंगे दोस्तों। तो यहाँ पे मैं वर्ड पे जल्दी से कॉपी कर लेता हूँ। तो दोस्तों ये हमारे फाइनल चार्ट्स हैं। जैसे कि आप देख सकते हो कि जो 20 इयर्स का SIP है इसके हिसाब से जो आपका टोटल अमाउंट है उसमें से आपका जो टोटल डिपॉजिट है वो सिर्फ 24% है दोस्तों, और बाकी का जो 76% है वो आपका रिटर्न्स है। तो बहुत ही ज्यादा रिटर्न्स आते हैं दोस्तों आपका SIP के हिसाब से अगर आप 20 साल तक SIP को कंटिन्यू रखते हो। तो दोस्तों इन चार्ट्स के हिसाब से हमें ये पता चलता है कि जितना लंबा आप अपने SIP को कंटिन्यू करते जाओगे उतना ही ज्यादा रिटर्न्स आपको मिलेंगे परसेंटेज के हिसाब से। जैसे कि आप देख सकते हो कि 6% का जो रिटर्न है वो आपको एक साल में मिला है, 27% का जो रिटर्न है वो आपको 5 साल में मिले हैं, 48% रिटर्न जो है आपके टोटल अमाउंट में से वो आपको 10 साल में मिले हैं और 20 इयर्स के SIP पे आपका 76% का जो रिटर्न है वो मिला है दोस्तों। दोस्तों अगर और एक इंपॉर्टेंट चीज अगर आप इस एक्सेल शीट में देखो कि आपको सिर्फ 24 लाख रुपए का डिपॉजिट करना पड़ा है, जो कि SIP के तौर पे हर महीने 10,000 रुपए का डिपॉजिट है, और उसके बाद आपको 20 साल में लगभग seventy five lakhs ninety one thousand four hundred and seventy nine rupees का प्रॉफिट मिला है दोस्तों। तो दोस्तों इस हिसाब से आप अपने SIP यानी कि Systematic Investment Planning में आपका कितना रिटर्न्स हो सकता है एक पर्टिकुलर टेन्योर के हिसाब से और एक पर्टिकुलर रेट ऑफ इंटरेस्ट या फिर रेट ऑफ रिटर्न के हिसाब से आपका कितना प्रॉफिट होता है एक पर्टिकुलर म्यूचुअल फंड में या फिर स्टॉक में, वो आप कैलकुलेट कर सकते हो इस एक्सेल शीट को यूज करके। दोस्तों आप मेरे बाकी के VIDEOS भी देख सकते हो जिसमें मैंने आपको होम लोन में आपका इंटरेस्ट कैसे कैलकुलेट होता है और आपका ईएमआई कैसे कैलकुलेट होता है, किस हिसाब से आप अपना जो टोटल इंटरेस्ट है या फिर टोटल अमाउंट आप जो भरने वाले हो अपने होम लोन टेन्योर में उसे आप कम कर सकते हो, वो भी मैंने आपको एक अलग वीडियो में बताया हुआ है। दोस्तों एचआरए यानी कि हाउस रेंट अलाउंस आपका कैसे कैलकुलेट होता है वो भी मैंने आपको एक अलग Excel file calculation के हिसाब से एक अलग वीडियो में भी समझाया है। दोस्तों पीपीएफ यानी कि पब्लिक प्रोविडेंट फंड में आपका हर महीने इंटरेस्ट कैसे कैलकुलेट होता है और हर साल कंपाउंडिंग कैसे होता है, इसके लिए भी मैंने अलग से वीडियो बनाया हुआ है। तो दोस्तों ये सारे Excel Calculators के VIDEOS आप देख सकते हो एक प्लेलिस्ट में, जिसका लिंक मैंने ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन सेक्शन में डाला हुआ है।
तो दोस्तों जैसा कि हमने देखा अपने Excel file calculator में कि अगर आप 20 साल का SIP यानी कि Systematic Investment Planning कर रहे हो और हर महीने आप दस हजार रुपए का इन्वेस्टमेंट कर रहे हो एक पर्टिकुलर म्यूचुअल फंड में, जिसमें हमने ये अज्यूम किया है कि आपको 12% तक का रेट ऑफ रिटर्न मिल सकता है, तो उसके हिसाब से 20 साल में आपका जो टोटल एक्यूमुलेटेड मैच्योरिटी अमाउंट होगा वो अप्रोक्सीमेटली 1 करोड़ तक पहुंच सकता है दोस्तों। और दोस्तों जैसे कि मैंने आपको वीडियो के शुरू में कहा, जितना लंबा आपका SIP यानी कि Systematic Investment Planning कंटिन्यू रहेगा उतना ही ज्यादा रिटर्न्स आपको मिलते रहेंगे। दोस्तों इस Excel file calculator को डाउनलोड करने का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन सेक्शन में डाल दूंगा। तो दोस्तों वहां से आप डाउनलोड करके अपने SIP में रिटर्न्स कैसे कैलकुलेट होंगे वो आप चेक कर सकते हो। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, कमेंट करके पूछिए अगर आपकी कोई क्वेरीज हो। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए मेरे यूट्यूब चैनल FinCalC TV को। सब्सक्राइब करते समय बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा ताकि आगे आने वाली ऐसी वीडियोस आप देख सकें। फिर मिलेंगे किसी और पर्सनल फाइनेंस रिलेटेड टॉपिक को लेकर, तब तक के लिए धन्यवाद।